नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Preet Classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ALP technician science PYQ की जो क्वेश्चन कर रहे थे उसमें हम 31 अगस्त 2018 के सीबीटी वन के थर्ड शिफ्ट के साइंस के क्वेश्चनों को करने वाले हैं। इससे पहले के सभी शिफ्टों के हमने ये सभी क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। ये आपके सीबीटी वन का सीबीटी वन के जो लास्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है, लास्ट शिफ्ट के साइंस का क्वेश्चन है। इससे पहले की वीडियो आपने नहीं देखे तो आप उन्हें प्ले लिस्ट चेक करके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए। जब एक नाविक आगे की दिशा में कूदता है तब नाव पीछे की तरफ हट जाती है और उदाहरण न्यूटन के कौन से नियम को दर्शाता है? तो यह आपके गति के तीसरे नियम को दर्शाता है। कौन से नियम को दर्शाता है? गति के तीसरे नियम को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महिलाओं में यौवन की शुरुआत किससे होती है? रजोनिवृत्ति, किशोरावस्था, माहवारी और रजोदर्शन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर डी, रजोदर्शन से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी अनुदैर्ध्य तरंग में लगातार दो संपीड़न और दो विरलन लगातार विरलीकरण प्रक्रियाओं के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 10 ओम प्रतिरोधक पर 140 वोल्ट का विभवांतर प्रयुक्त होता है, तो इससे होकर प्रवाहित होने वाली धारा की गणना कीजिए। देखिए ओम के नियम से, ओम का नियम का क्या फॉर्मूला होता है? बी बराबर I R. यहाँ हमें निकालना है आई, बी अपॉन आर. देखिए बी की वैल्यू कितनी दी हुई है आपके 140, आर की वैल्यू है 10, 0 से 0 कट गया, बराबर आ गया आपके 14 एम्पियर। क्या आ गया? 14 एम्पियर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the right answer. Next question देखिए, आवेश की एसआई इकाई क्या है? आवेश की एसआई इकाई हो जाएगी आपके कूलाम। एम्पियर किसकी है? धारा की। जूल कार्य और ऊर्जा, ये आपके बाट शक्ति किसकी है? शक्ति की। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यूटन किसकी होती है? बल की। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन गलत हैं? आपको देखना है गलत। चंद्रमा पर जी का मान पृथ्वी पर जी के मान के बराबर है।
यहाँ पर कैपिटल जी की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? कैपिटल जी की, तो ये बराबर है, बिल्कुल सही है। ये एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर रखी हुई दो वस्तुओं जिनके द्रव्यमान दो किलो और दो किलोग्राम है के बीच लागू होने वाला गुरुत्वाकर्षण बल यह होगा, यह भी सही है। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का नियम प्रयोगशाला में ही मान्य होता है, यह गलत है क्योंकि गुरुत्वाकर्षण का बल हर जगह पर लागू होता है दो पिंडों के बीच में। बल दो वस्तुओं के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो यह भी सही है। यानी कि हम कहें इसका ऑप्शन नंबर सी जो है यह केवल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन कथन सही या गलत है? सोडियम का लैटिन नाम नेट्रियम होता है, इसका प्रतीक क्या होता है? एन ए। और चांदी का लैटिन नाम अर्जेंटम होता है, ए जी। तो दोनों ही सही हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोनों कथन ए और बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही या गलत है? Option A H two S O four का प्रयोग पेट्रोलियम के परिष्करण में सल्फर और अन्य यौगिकों को हटाने के लिए किया जाता है। Option B sodium hydroxide N A O H की मूल प्रकृति हाइड्रोजन के आयनों की उपस्थिति के कारण है। तो इसमें केवल ए सही है, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है, बाकी दूसरा गलत है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित उल्लेखनीय गतिविधियों में से किसमें स्थिति ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी और गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी में परिवर्तित किया गया है? एक पटाखे का विस्फोट, एक टॉर्च को ऑन करना, एक टॉर्च को ऑफ करना। यहाँ पर जो एक पेंडुलम को झूल का झूलना, स्थितिज ऊर्जा, जैसे कोई पेंडुलम ये स्थिर है, जैसे ये झूलना स्टार्ट करेगा तो स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाएगी? गतिज ऊर्जा में बदल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संतृप्त हाइड्रोकार्बनों को क्या कहा जाता है? एल्केन कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन कौन से होते हैं? तो ये आपके हो जाएंगे एल्काइन और एल्कीन, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न में से किसकी कमी से रिकेट्स बीमारी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके option number D, sorry option number A, vitamin D की कमी से रिकेट्स होती है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सा नग्न बीजी होते हैं? तो ऑप्शन ए पाइनस इसका राइट आंसर हो जाएगा। पाइनस जो है नग्न बीजी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? Option A sodium, option B सोना, option C potassium, option D calcium. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोना। औरम ए यू जो है मुक्त अवस्था में पाई जाती है। नीचे के दो कॉलमों के घटकों का आपस में मिलना मिलान करके दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करना है। यहाँ पर कैल्शियम ऑक्सीजन, तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड से अनुभूत चूने में उपस्थित तत्व होते हैं। सी ए टू पी टू, तो यहाँ पर जो है बी वन यानी कि इससे ये हो जाएगा कैल्शियम फॉस्फाइड का सूत्र ये होता है। जीरो पॉइंट एक मोल इसमें हो जाएगा सी में फोर्थ, सी में ये फोर्थ वाला हो जाएगा। दो पॉइंट तीन ग्राम सोडियम में मौजूद होते हैं। एक परमाणु या अणु के द्रव्यमान या में परमाणु या अणुओं की निश्चित संख्या छः पॉइंट जीरो दो दो इंटू दस की घात तेईस होती है। ये किसके बराबर होती है? ये होती है आपके आवोगाद्रो संख्या के बराबर। इसे क्या कहते हैं? आवोगाद्रो नियतांक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन अधिक काम कर सकता है? ऑप्शन ए एक घूमता हुआ पहिया, ऑप्शन बी बंदूक की एक चलती हुई गोली, ऑप्शन सी गतिशील पत्थर और एक उठाया हुआ हथौड़ा। तो इसमें बंदूक की गति चलती हुई गोली जो है ये अधिकतम काम अधिक काम कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधुनिक आवर्ती तालिका में कितने समूह और आवर्त होते हैं मौजूद हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह समूह है, अठारह वर्ग और सात आवर्त हैं। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश की गति की अधिकतम निम्न में से किस माध्यम में होती है? प्रकाश की गति जो है अधिकतम किस माध्यम में होती है? निर्वात में। लेकिन अगर ध्वनि की गति की बात की जाए तो निर्वात में क्या होती है? जीरो। ये आपको ध्यान रखना है। ध्वनि की गति सर्वाधिक किसमें होती है? ठोस में, उसके बाद द्रव, उसके बाद गैस। ये आपको विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही या गलत है? ऑप्शन मतलब एक कथन है एच टू एस हवा में जलता है और एच टू ओ और एस ओ टू है। ऊष्मा की उपस्थिति में फेरस सल्फेट का अपघटन F E two O three और एस ओ टू और एस ओ थ्री बनाता है। तो कथन ए और बी दोनों ही यहाँ पर राइट हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? टिड्डों तथा अन्य कुछ कीटों के नरों में सिर्फ चार लिंग सूत्र, लिंग गुणसूत्र और सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। बी ऑप्शन है किसी नर में एक्स गुणसूत्र और बाई दो बाई गुणसूत्र होते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन है मानवों में छियालीस गुणसूत्र और जिसमें बयालीस इक्कीस जोड़े अलग गुणसूत्र होते हैं, ये भी गलत है। तो ये तीन ऑप्शन गलत है, इसका ऑप्शन नंबर डी ये राइट आंसर है। द्विगुणित जीव जिनमें लिंग अलग अलग होते हैं कि द्विगुणित कोशिकाओं में गुणसूत्रों का एक विशेष जोड़ा होता है जो लिंग का निर्धारण करता है, इन्हें हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं। देखिए जैसे आपके हमारे पुरुष और महिला, या फिर हम यूँ कहें नर और मादा, तो नर के अंदर जो लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं वो होते हैं आपके एक्स और वाई, मादा में होते हैं एक्स एक्स। तो यहाँ पर एक युग्मक इसका होगा और एक युग्मक इसका होगा, ये दोनों मिलकर के युग्मनज का निर्माण करेंगे। यानी यहाँ पर जो होगा तेईस बाईस प्लस एक्स वाई, यानी तेईस जोड़े होते हैं, इधर भी ये इस प्रकार, तो एक्स वाई ये आपके तेईस जोड़ी गुणसूत्र। तो यहाँ से जब मिलेंगे तो एक्स एक्स, अगर इसका एक्स आएगा तो इसका एक्स, इसके एक्स के साथ में एक्स, तो यहाँ बनेगा एक्स एक्स। अगर इसका वाई ले और इसका भी ये एक्स के साथ, तो ये हो गया एक्स वाई। लेकिन यहाँ पर अगर इस एक्स के साथ की बात की जाए तो ये एक्स एक्स और इसके साथ की जाए तो ये एक्स वाई। अब देखिए फिफ्टी परसेंट चांस पुत्री के होते हैं और फिफ्टी परसेंट चांस पुत्र के होते हैं। लेकिन यहाँ पर ये आपको विशेष ध्यान रखने वाली बात है कि लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी सिर्फ और सिर्फ पुरुष होते हैं। कौन होते हैं? पुरुष, क्योंकि महिला में जो है दोनों ही एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं और लिंग निर्धारण के लिए वाई गुणसूत्र निर्धारण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे के विकल्पों में से तत्वों के किसी खास लक्षण और उनके आवर्त में बाएं से दाएं और समूह में ऊपर से नीचे दिखने वाली विभिन्नता को निम्न रूप में दर्शाया है। तक तत्व के लक्षण आवर्त में बाएं से दाएं, समूह में ऊपर से नीचे विकल्प का चयन करें। विद्युत धनात्मकता और धात्विक लक्षण बढ़ता है, वृद्धि होती है, घटता है, ह्रास होता है। विद्युत धनात्मक धात्विक लक्षण बढ़ता है, वृद्धि होती है और बढ़ता है या वृद्धि होती है। विद्युत धनात्मक धात्विक लक्षण घटता है, क्या होता है? घटता है। ये इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ह्रास होता है।
तो ये थे आपके थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन। हमने आपको C B T one A L P technician के सी बी टी वन के सारे के सारे साइंस के जो क्वेश्चन हैं प्रीवियस ईयर के, वो करवा दिए हैं और इसका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही ये ज़रूर बताएं कमेंट में कैसा लगा वीडियो। और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके।
देखिए, आपके लिए यह एक प्यारा सा ई बुक तैयार किया गया है, जिसका प्राइस आपके लिए ओनली फॉर ट्वेंटी फाइव रुपये रखा गया है, जिसमें सी बी टू वन और सी बी टी टू के थर्टी नाइन सेट को कंबाइन किया गया है। बहुत ही अच्छे तरीका से इस प्रकार की आपको डिज़ाइन ये पीडीएफ मिलने वाली है, जिसमें शिफ्ट वाइज सभी साइंस के क्वेश्चनों को तैयार किया गया है। हेल्पफुल होने वाली है। तो आप चाहें तो इस नंबर पर संपर्क करके आप यह ई बुक प्राप्त कर सकते हैं।